एक था टाइगर, के साथ शुरू होकर, टाइगर जिन्दा है, तक तक पहुंची है, वो वहीं नरुके है। केवल टाइगर जिन्दा है, इससे काम नहीं की चाहिए। क्योंकि सल्मान खान टाइगर में एक रौ एजेंट का किरदार करते हैं, और मोदी भी सल्मान की इस फिल्म को जम कर सपोर्ट करते हैं। टाइगर तीन पठान के बाद दूसरी सबसे बड़ी वायारेफ फिल्म है, वही इस फिल्म में कैट भी खतरनाक रोल में नजर आएगी दोस्तों ये फिल्म सल्मान के करियर की बेस्ट फिल्म होने वाली है और इसके एक्शन भी हॉलिवुड लेवल के हैं, वही दोस्तों टाइगर फिल्म में ही। देखना टाइगर जब शिकार करेगा तो पुराने दिन याद आ जाएंगे जब हर कोई सल्मान की फिल्म देखकर एंजॉय करते थे। पहले क्रिस्टोफर नोलन के साथ काम कर चुके हैं, वो भी इस फिल्म का हिस्सा हैं। इस फिल्म का स्केल काफी बड़ा होने वाला हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि टाइगर फ्रेंचाइस का तीसरा भाग टाइगर तीन मनीश शर्मा ने डायरेक्ट किया है। यह फिल्म इस दिवाली के आसपास हिंदी तमिल और तेलुगू में रिलीज होगी। झाला होगी। झाला होगी। झाल झाल